गुरुबंते जी पांच कारण बता दिया है सबी लोगों को ये पांच कारण जनम जो मखा में होना हम लोग का आश्रम में जो जोइंट होता है उन सबी लोगों के पास ये पांच कारण हमेशा होना चाहिए ये पांच कारण में से एक कारण भी अगर जिसके पास नहीं है तो वो आस्रम में रहने का हक उनके पास नहीं है और आस्रम में शांत ही नहीं रहता है आस्रम में जो मेन बांते जी है उनको परेशान और आस्रम में हमें सा गड़ बड़ हर एक दिक्कत आना सुरू होता है तक आस्रम में आप लोग रहेंगे, तब तक नहीं, बल्कि जीवन भर आप लोग के पास ये गुन होना चाहिए. पहला है सहनसीलता. सहनसीलता मतलब आप लोगों के पास बरदास करने का हीमत होना चाहिए. सहनसीलता के बारे में बहुत सुन्दर एक सूतर है ना जो कभी- अबी ग्रिनामान से कुछ सुनाई देता है, खटोर डंगे से कुछ सुनाई देता है, नराज से कोई डाड़ता है, गाली देता है, अपमान होता है, या तो फिर अपना मारिजी के किलाफ कोई बोलते रहता है, हर एक चीजों के सामने आपके पास सबके प्रति बरदास करने के लिए लेकिन बरदास करने के लिए सबसे बड़ा दिकत गमांड है गमांड आते ही यह चोटा है थन्नी को हमको यह क्यों सिखा रहा है अगर अब इसको कंट्रोल नहीं के तो बश्युक्त हमारा सीर पे हाथ दोएगा अलग अलग प्रकारी के नीच विचार आ सा देंगे उदर जाओ जाकर सो जाओ तो आप लोग को बताया इस टोरों में जाकर सोने के लिए आप लोग के पास एसा सेहन सीरता होना चाहिए ठंडा को बरदास करेके वहार रह सके एसा होना चाहिए तो सेहन सीरता बिल्कुल बहुत लोग के पास नहीं है सेहन सीरता जह परेशान हो गया तब भी, और सारी का तकलिफ हो गया तब भी, हर एक चीज को सहन करना सब जरूरत है, वो सहन फिर ता आप लोगों को सेफ्टी करेगा, आज से आप लोगों को खराब प्रकार से या तो फिर अच्छा प्रकार से कुछ भी सुन लिया तो सहन करिए, आप दुनिया कहता है सहन करने से दिक्कत बढ़ता है, दुनिया कहता है सहन करने से हम दरपोग बन जाते हैं, दुनिया कहते है सहन करने से और प्रॉब्लम आ जाता है, लेकिन बगवान गुत ने बता है, सहन करने से हर एक प्रॉब्लम सोल होता है, आज याथ फिर कल सारे दिक्कत कता हो जाता है विना सेहन करने से बहुत सारे गडबड ज्यगड़ा होना सुरह होता है सेहन सीलता है दुसरा है आज्याकारी होना आज्याकारी होना बहुत जरूरी है आज्याकारी होना कितना जरूरी है कोई बनते जकर आप लुगों केहेंगे तो जाओ बाहर कड़ा हो जाओ इतना आपके पास नमरता होना चाहिए आग्याकारी होना चाहिए जाओ कड़ा होने के लिए आग्याकारी नहीं है तो वहागडबड ही गडबड़ हम लोग हमेशा बताते है रूम में बच्चा लोग दीन में थाकिया नहीं बिचाना सोना नहीं सोना है तो आप लोग आराम से आठ बजे सो जाईए सुनता नहीं कोई और पड़ाई करना है गुम के रहता है बच्चा लोग और हम लोग हमेशा कहते हैं द्यान करो कोई को बच्च वो दियान करना भूल जाता है हम लोग हमेशा बताते हैं सुबा उठना है सुबा आफका साड़े पांच बजे पहले उठना है एक दिन उठता है दुसरे दिन साड़े पांच बजे आख खुलता है आंग्या कारी है नहीं है उन लोग अराम से फीर सो जाता है कोई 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 निंद नहीं तुटने कारण रहता है कोई कोई लोग कोई निंद तुट गयाता भी उल्टा फीर सो जाता है ओ तोड अराम करेंगे आज सी आता है आग्याकारी नहीं होने से जहां आग्याकारी है आग्याकारी हर एक लोग बहुत उन्नती पाता है दुनिया में जो कोई सरुस्रेष्ट हो गया तो नामी हो गया तो बहुत लाबसात कार कीर्ट पसान सा पालिया तो धनी हो गया तो आग्याकारी के चलते ही हुआ होगा अपना मामी पाप का आग्या कारी हो सकते है या तो फिर अपना गुरु लोग से या तो फिर अपना मीत्र से जिसके अंदर में आप रहता है आग्या कारी होना बहुत जरूरी है आग्या कारी जहां नहीं वहाँ जहां गड़ा है असान पी हैं कोई न कोई दिक्कत जहां रहने वाले बड़े लोग को भी प्रोब्लम जो आग्या नहीं पालंग करते हैं उनलों को भी प्रोब्लम दोनों के हमेशा युद्ध है इसलिए आग्या कारी होना दूसरा कारी होना है आप लोग आस्तिन में रहेंगे तो आग्याकारी होना बहुत जरूरी है आग्याकारी हो जाई आग्याकारी होने से आपका जीवन खुबसुरत हो जाता है इसको जाने के लिए बोल दिया तो जाना चाहिए पूछ के काने के लिए बोल दिया, पूछ के काना चाहिए कोई वत दिया तो करना चाहिए जो कुछ आपको कोई बता दिया तो ये करना है, करना बहुत जरूरी है नियम पालन करने से, रूल पालन करने से आपने जीवन अपने आप कंट्रोल हो जाता है जिसका जीवन कंट्रोल में है वो बहुत कुछ कर सकता है जिसका जीवन अनकंट्रोल में है अन्बैलेंस में है वो चैन से नहीं जी पाता है सच की बात है तिसरा कारण नमरता होना बहुत जरूरी है पहला कारण सहन सीरता दुसरा कारण आग्याखारी होना तिसरा कारण नम्रता होना नम्रता मतलब कुछ गल्ती दिखाया तो किसी रही हम कहा किया हम नहीं किया ऐसे किया ऐसी रही हुआ ऐसे हुआ कुछ गल्ती दिखा रहा है तो जी बांती जी माफ किजे उग्ल्ती हो गया हम से वो गल्ती मांगते है माफी मांगते है उसका अंदर गुंध़र्म बढ़ता है कोई कोई लोग इतना गमांड है कोई गल्ती हो lagi तो माफी मांगने में शरम लाथा है चोटा बचलो से गवाभी मांगता है नहीं कोई बड़ा बचलो सोचता है हम इसे बाफी मांग लिए तो हम इसके सामने चोटा हो जाता है असलियत में वो चोटा है जो ग Harbor में रहता है इसलिए नम्र हो जाया नम्र होना मतलब बगवान बुद्ध की रास्ता पे आप लोग है या नहीं उसको पहचानने का एक चिन आ है खेत में धान उगता है वो धान पाक्ते पाक्ते बड़ा होते होते धान बहारी के कारण जुग जाता है एसे होता है बड़ा होते होते नकली धान होता है उसके अंदर चावल नहीं है एसा दखन है ना, खेतमी, बड़ा होते हो तो ऐसे ही रहता है, सीधा रहता है जिसके अंदर चावल है, वो जुख जाता है, बाहर के कारण है, वो ऐसे ही है भगवान बुद्धि की रास्ता पे जाते जाते, जिसके पास नमताने हैं घमांट अहंकार है उन लोग बड़ा होते होते कभी तोड़ा मुस्कुराता भी नहीं दीर दीर और घमांट होता है दुसरों को कंट्रोल करने जा रहा है दुसरों को सिकाने जा रहा है अपना कुछ रास्ता पे नहीं है दुसरों को सिकाने जा रहा है बदमास है, अंदर, एम्टी, कुछ नहीं है कोई को लिए कैसा ने बड़ा होते हैं चुक जाता है बाले ही दुस्तरों को डाटता होगा लेकिन खुद भी सही रास्ता पर हैंने के लिए कोशिश करता है दुस्तरों का भी कल्ल्यान करता है और चोटा बच्चा कोई गलती दिखाया तो मान लेता है हमसे गलती होगा, आप नहीं करेंगे एक गलती होगा, दुआरा वो गलती होने नहीं देता है वो ऐसा मेहनत करता है वो नमरता जिन के पास है, उन लोग सिर्फ ये कर सकता है चोटा, बड़े लोगों को इज़्जत करना बड़े लोगों को इज़्जत करना बहुत जरूरी है बड़े लोगों को नाम से नहीं पुकारा जाता है बड़े लोगों को भाया कह सकता है, दिदी कह सकता है यहां था फिर बड़े लोगों को इज्जत करना सिरिफ आस्रम का बात नहीं है घर पे भी, इस्कूल में भी, हर जगा बड़े लोगों को इज्जत करना बहुत जरूरी है जहां बड़े लोगों को इज्जत नहीं किया जाता है, वो थेड़ा आत्मी है उसका हाथ से आमें सा गलती होने का संभावना ज़्यादा है इसलिए आस्रे में है तो आपके साथ उम्रे से कोई बड़ा है तो उसको इज़त करना चाहिए इजमत इज़त से बात करना है और कोई गलती कर तो गलती दिका नालग बात इसके बाद सबी बच्चा से बड़ा हैं बांतेजी लोग छीवर पहने हुई हैं उनलों कांग्याकारी सबसे ज़्यादा जरूरत है उनलों को इज़त करना आंग्याकारी पहले बता है अब इज़त करना और उनसे भी ज़्यादा जो मेंड बांतेजी है मेन बांते जी को सबसे ज़्यादा इज्जत करना चाहिए उन से भी बढ़कर गुरु बांते जी है गुरु बांते जी को सबसे ज़्यादा इज्जत करना बहुत जरूरी है गौरों को साथ कार सामान करना बहुत जरूरी है तो आप लोग आश्र में रहे के अपने से बड़े लोग के साथ मू लगाने जाएगा तो बांतेजी लोग के साथ मू लगाने जाएगा तो उसका बविशे नहीं लापता है लगता है कौन सा पेट से निकल गए वो पता नहीं उसका मामी पापा केसा है पता नहीं मामी पपा बेज जेती होता है कि इसका बच्चा है तेड़ा बच्चा है गाली दे थे लोग, अपमान करते दुनिया इसलिए बड़े लोग को इज़्जत करने का आदत हर एक बच्चा के पास होना अनिवारे है वो हम लोगों का महामिय नास्रम का रूल है अन्तिम कारण फ्रद्या फ्रद्या मतलब क्या सही ही, क्या गलत थे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए हम कैसे जीना चाहिए हम कैसे रहना चाहिए मेरा आचरन कैसी होना चाहिए वो हर एक चीज समझने का बुद्धी होना चाहिए आप लोग तो बगवन मुद्धी घ्ञान बहुत सुने हुए हैं अभी आप लोग पता है क्या करना है आप लोग चाहेंगे तो हम लोग को बिना परिशान करके इधर रह सकता है अराम से रह सकता है लेकिन कोई चाहता नहीं है सब जेसा तेसा रहने लगता है जेसा तेसा काम करने लगता है कोई अपना सीध पर भारी उठाता नहीं आस्रा के बारी कोई नहीं उठाता है न पर चलो हम इसा बोलना पड़ता ये हो गया हाँ नहीं भूल गया करें ये किया हाँ नहीं किरपाए करें हर एक चीज को बार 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 याद दिलाना पड़ता है इसका मतलब प्रज्ञा नहीं है प्रज्ञा है तो सोचना पड़ेगा हमको ये काम दिया क्यों काम दिया मुझे विश्वास है इसलिए मुझे ये काम मिला हम भी विश्वास को नहीं तोड़ेंगे वो ऐसा उस समझदारी हो कि अच्छा से हर एक चीश पर द्यान देंगे तो बहुत अच्छा से सफलता पा सकता है काम जितना भी ज़्याद है उतना ही आप मजबूत होता है जितना आपके पास काम काम है उतना भोतर है उतना है आपका अंदर कुछ नहीं ही इसलिए घर घर के बच्चा लोग कैसा है आप लोग के जैसे उमर के बच्चा लोग सिरिफ जानता है क्या क्या मोबैल चलाने आता है एक गुम ने आता है गान आता है ट्यूशन का जो कुछ पड़ तो उससे ज़्याद़ क्या आता है ज़्याद़ कुछ नहीं आता है क्यूं गर गर का बच्चा लोग के पास काम नहीं है मामी पापा कुछ काम देता नहीं है खाना बनाने नहीं आता है चाई बनाने नहीं आता है कुछ काम करवाने नहीं आता है बहुत प्रोब्लम लेकिन आस्रम को बच्चा कि इतना सारा चीज क्यों आता है हमेशा हम लोग करवाता है ये करना ये करना वो करना बच्चे लोग सोचते हैं हमारा पे काम ज्यादा है जो कोई सोच लिया तो मेरे पर काम ज्यादा है वो बहुत बड़ा गल्ती है आपके पास काम होने का रास्ता हम बताए है आपके पास काम होने का रास्ता है क्या रास्ता है आप लोग को जरूर लिखना चाहिए सामने कल हम क्या करना है वो चीज लिखते ही आपके पास बहुत काम हो जाएगा इसलिए अभी हम कुछेंगे तो आपको लोगों से कौन का प्लैनिंग कौन नहीं किया है बहुत सारे लोगोंगे हम नहीं किया हम नहीं किया हम नहीं किया काल का प्लाइनिंग बहुत अर्लूप नहीं किया होगा, क्यों आग्याकारी करना है, अपना प्लाइनिंग सब बिगर गया है, इसलिए वो चीज भी याद रखे, वो पांच कारण प्रज्ञा होना बहुत जरूरी है, जिसके पास प्रज्ञाब होती है, वो अच्छा से अप वियाकारी होना, नम्रता होना, बड़े लोगों की इज्य सक्कार सम्मान करना और प्रज्ञाबान होना, ये पांच कारण बहुत ही बहुत जरूरी है, आस्रे में जो रहता है, उनको भी घर जाने के बात, उनको भी सारी लोग के लिए, पुरे सब को जी, जो हमेसा कुशी इस रहना चाते है, उन्नती पाना चाते है, सब के लिए, इसके बाद और तीन कारण इस्पेशल हैं, ये तीन चीज सुरक्षा करते रहना चाहिए, हमेशा, ये तीन चीज, सीव को सुरक्षा करते रहना है, दूसरा, वात करते रहना है, हमेशा वात करना है, तिसरा, अपन स्राद्धा को सुरक्षा करते रहना है ये तीन चीज को सुरक्षा करते रहना बहुत जरूरी है पहला है सील दूसरा है वात करना तिसरा है स्राद्धा को सुरक्षा करते रहना स्राद्धा को सुरक्षा करते रहने के लिए ग्यान सुनना जरूरी है, इसके बाद सील तो आप लोग जानते हैं, वात करने के बारे में आप लोग इदर उदर कुछ देख लिया तो गंदा देख लिया तो सुन्दर सिपाउच्टर के रख साकता है, कौन तबाचा उदर राज्टू कर ने गैस का चुला लाकर जहा रख रख दिये हैं, अभी तक वहाँ हैं, इसके मतला कोई निकम है न, कोई प्लैनिंग है नहीं, प्रज्ञा है नहीं, वात है नहीं, तो सील, वात करना, स्रद्धा, ये तीन कारण सुरक्षा करते रहना चाहिए, सहन सीलता, आज्याकारी होना, नम्रता होना, बड़े लोग इ ये कारण समाज की, खोशिश के रिए इसी प्रकार ही रहना चाहिए, इसके रिया आप दो को भागी में चाहिए,